दोस्तों, तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि किस तरह से हम लोग पीएच निकालेंगे अगर मिक्सचर ऑफ टू और थ्री वीक एसिड है इन दी वाटर। ओके, तो चलिए दोस्तों निकालते हैं हम लोग। तो मान लीजिए आपके पास दो acid H A and H B है। ओके, HA जो है अपना इक्विलिब्रियम बनाएगा H plus plus A minus, ठीक है। HB ये भी अपना इक्विलिब्रियम बनाएगा H plus plus B minus. अब ये जो H plus है HA से और जो HB का H plus है, क्या ये दोनों अलग हैं? ऑफ कोर्स अलग नहीं है, सेम है। ओके, लेकिन इसको एनालाइज करने के लिए हम लोगों ने अलग अलग कंसिडर किया है। ओके, तो चलिए दोस्तों मान लेते हैं concentration of HA C1 है, concentration of HB C2 है, ये जीरो ये जीरो इनिशियली। ओके, जब डिसोशिएट होगा तो इसका डिसोसिएशन कांस्टेंट अल्फा वन ले लेते हैं हम लोग दोस्तों, ये सी अल्फा वन हो जाएगा, ये भी सी अल्फा वन हो जाएगा। जैसे ही आपने सी अल्फा वन लिखा ऊपर, यहां पर ऑटोमेटिकली सी अल्फा वन तो इसका आ ही गया और ये जीरो है। अब एच बी भी डिसोशिएट होगा, मान लेते हैं उसका डिसोसिएशन कांस्टेंट अल्फा टू है, तो ये हो जाएगा आपका यहां पर सी टू, ये C one alpha one, C one alpha one हो जाएगा, और यहां पर सी टू अल्फा टू आएगा H plus, because of dissociation of H B, C two alpha two H B से आएगा और एच ए से ऑलरेडी सी वन अल्फा वन है, तो टोटल हो जाएगा C one alpha one plus C two alpha two. तो क्योंकि यहां पर आया तो इसके लिए भी वो बढ़ ही गया एक तरह से, तो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ H plus दोनों में सेम रहेगा क्योंकि एक ही फ्लास्क के अंदर सेम H प्लस दोनों रिएक्शन में शेयर हो रहे हैं। ओके, और यहां पर आ जाएगा C two alpha two. Okay, हमेशा की तरह हम लोग वाटर का इक्विलिब्रियम इग्नोर कर रहे हैं, एज्यूमिंग कि जो भी पीएच आएगा दोस्तों वो छह या छह से नीचे आएगा। कहने का मतलब है कॉन्सेंट्रेशन जो H plus का है वो टेन ऑफ माइनस सिक्स या उससे ज्यादा आएगा। ओके, तभी हम वाटर का इक्विलिब्रियम इग्नोर कर सकते हैं, अदरवाइज हमको वाटर का इक्विलिब्रियम भी लिखना पड़ेगा that H2O is in equilibrium with H plus plus OH minus. Okay, चलिए इसका मान लेते हैं इक्विलिब्रियम कांस्टेंट Ka1 है, इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट Ka2 है। ओके, अब Ka1 is equal to concentration of H plus concentration of A minus divided by concentration of HA, इस तरह से लिखेंगे, right. So Ka1 can be written as C1 alpha 1 plus C2 alpha 2 multiplied with C1 alpha 1 divided by C1 1 minus alpha 1. Okay, उसी तरह से दोस्तों मैं Ka2 भी लिख सकता हूं, जो हो जाएगा C1 alpha 1 plus C2 alpha 2 into C two alpha two divided by C two one minus alpha two. अब क्योंकि ये मिक्सचर ऑफ वीक एसिड है, ओके, तो हम यहां पर ये मान के चल रहे हैं दोस्तों कि अल्फा टू और अल्फा वन दोनों पॉइंट वन से कम है। ओके, ये एक अजम्पशन है, रीजनेबल अजम्पशन है। वीक एसिड है, अगर वो डिसोशिएट ज्यादा हो गया तो किस बात का वीक, राइट? क्योंकि ये वीक एसिड है तो डिसोसिएशन जो होगा इसका वो पॉइंट वन या पॉइंट वन से कम होगा। अगर मान लेते हैं कि फॉर सम रीजन इसका डिसोसिएशन पॉइंट वन से ज्यादा है, तब आप जो है इस तरह से अप्रोक्सीमेशन नहीं कर पाएंगे जिसकी हम अभी बात करने वाले हैं। ओके, अगर ये पॉइंट वन या पॉइंट वन से कम है तब हम बोलेंगे दोस्तों कि वन माइनस अल्फा वन रफली वन के बराबर है, वन माइनस अल्फा टू ये रफली वन के बराबर है। ओके, तो मैं चाहता हूं कि ज्यादा से ज्यादा एक स्लाइड में लिखूं ताकि सारी चीजें एक जगह ही रहें। तो मैं स्पेस बना लेता हूं दोस्तों। अब वन माइनस अल्फा वन को मैंने वन ले लिया तो इसको मैं ऐसे काट सकता हूं, सी वन सी वन चला गया दोस्तों, यहां पर सी टू सी टू चला गया, वन माइनस अल्फा टू चला गया, राइट। सो आपका जो दोस्तों के ए वन है वो आएगा C one alpha one square plus C two alpha one alpha two. इसी तरह से के ए टू जो आएगा दोस्तों वो आपका आएगा C two alpha two square plus C one alpha one alpha two. Okay, अब यहां पे मुझे पीएच निकालने के लिए कॉन्सेंट्रेशन ऑफ H plus जानने की जरूरत है। कॉन्सेंट्रेशन ऑफ जो H plus का है वो दोस्तों C one alpha one plus C two alpha two है। अब ना तो मुझे अल्फा वन पता है ना अल्फा टू पता है, बस मुझे C one, C two, K A one और के ए टू पता है। तो इन्हीं के टर्म से मुझे H plus का कॉन्सेंट्रेशन निकालना है। तो हमको बस ये जो तीन इक्वेशन है दोस्तों इनके साथ हमको देखना है किस तरह से प्ले किया जाए ताकि आंसर गिवन वेरिएबल्स के टर्म्स में आए, राइट। तो कैसे सिंप्लीफाई करेंगे, आप यहाँ पे वीडियो को पॉज करके खुद से सिंप्लीफाई कर सकते हैं, that would be best. Okay, चलिए, तो पहला इक्वेशन और ये रहा दूसरा इक्वेशन। पहले इक्वेशन में अगर आप C1 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो C1 K A one will become C one square alpha one square plus C one C two alpha one alpha two. और दूसरे इक्वेशन में दोस्तों अगर मैं C2 से मल्टीप्लाई कर दूं तो C two K A two that would be equal to C two square alpha two square plus C one C two alpha one alpha two. Okay, बस आप अब इन दोनों को आप ऐड करेंगे या सब्ट्रैक्ट करेंगे?
यहां पर हम ऐड करेंगे तो it will make more sense. देख लीजिए आप, C one K A one plus C two K A two, this is equal to C one square alpha one square plus C two square alpha two square plus two times C one C two alpha one alpha two. अब राइट हैंड साइड क्या है दोस्तों? राइट हैंड साइड आप देखेंगे is C one alpha one plus C two alpha two the whole square. यही तो चाहिए हमको दोस्तों, इजंट इट? तो C one K A one plus C two K A two, तो दोस्तों C one alpha one plus C two alpha two जो कि कॉन्सेंट्रेशन ऑफ H प्लस है, that is equal to the square root of C one K A one plus C two K A two. अब मान लीजिए अगर आप बहुत सारे एसिड डिसॉल्व कर देते हैं जो कि सब के सब वीक हैं, तो आपको सिर्फ और सिर्फ ये फॉर्मूला याद रखना है कि मल्टीपल वीक एसिड्स एक साथ अगर डिसॉल्व हो जाएंगे तो summation of C I K A I square root of that, ये आपका H प्लस दे देगा। और जो आपका पीएच है ये तो आपको पता ही है कि negative log of H plus है। ओके, तो इस तरह से आप मिक्सचर ऑफ वीक एसिड्स का सिनेरियो टेक केयर कर सकते हैं। ऑलराइट, तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय फॉर नाउ।